नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel health corner में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Leekuf Junior syrup के बारे में बात करेंगे। सिरप को कैसे इस्तेमाल करना है, क्या-क्या सावधानियाँ रखनी होती है, उसके यूजेस और डोज की पूरी जानकारी आज हम इस वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखना न भूलें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये जो Leekuf Junior syrup है वो स्पेशल बच्चों के लिए ही बनाई गई है। अगर आपके बच्चे को सूखी खांसी है, आपका बच्चा बार-बार खांस रहा है, गले में दर्द है, खराश है, तो ऐसी कंडीशन में इस सिरप को इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके कंटेंट की बात करें, यानी कि इसमें क्या-क्या मिलाया गया है, तो इसमें डेक्सोमेथाफेन हाइड्रोब्रोमाइड फाइव एम जी में मिलाया है, ब्रोमेक्साइन हाइड्रोक्लोराइड फोर एम जी में होता है, फिनाइलफोरिन फाइव एम जी में होता है। तो ये सभी साल्ट को मिलाकर इस सिरप को बनाया गया है और सिक्सटीन एम एल की क्वांटिटी में इस तरह की बोतल के फॉर्म में ये सिरप आती है। अगर आपका बच्चा खांसी से परेशान है, खांसते समय सीने में से आवाज़ आ रही है, कफ निकल रहे हैं, तो आपको इस सिरप को इस्तेमाल करना चाहिए। और आपको ये सिरप ख़रीदनी है तो कोई भी केमिस्ट शॉप में ये सिरप आपको Leekuf Junior syrup के नाम से सिक्सटी फाइव रुपीज़ में आसानी से मिल जाएगी। इस सिरप को लिफोर्ट हेल्थ केयर कंपनी ने बनाया है। और ध्यान रखें, जब भी आप कोई भी दवाई खरीदे एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक करें। अब उसके डोज की बात करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, बोतल पे इस तरह का केप आता है, उसमें इस तरह का two point five M L, five M L ऐसा लिखा होता है। उसके मुताबिक और डॉक्टर की सलाह के मुताबिक कम या ज़्यादा क्वांटिटी में लेकर बच्चों को दिया जा सकता है। दोस्तों, आप जब भी इसे इस्तेमाल करें डॉक्टर की सलाह लेनी आवश्यक है, क्योंकि दवाई बच्चे की एज और वज़न के हिसाब से लेनी होती है। अगर ज़्यादा मात्रा में दी जाएगी तो साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। इस दवाई के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है, जैसे कि उल्टी होना, दस्त लग जाना और कुछ एलर्जिक समस्या भी हो सकती है। पर सभी बच्चों को साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, बहुत कम को हो सकते हैं। तो दोस्तों, मेरा ये वीडियो एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करना न भूलें।